हेलो दोस्तो, Quest for Education चैनल का तरप से मैं भोलारत महातो आप लोग को साबत करता हूँ दोस्तो, आज का वीडियो में हमें एक ऐसा टाइप मैत का बरे में डिस्कस करेंगे जो लगबग हर competitive exam में आता है तो शुरू करते हैं, शुरू करने से पहले आप लोगों से एक मुरूद है आप मेरा चैनल को जरू सस्क्राइब कर लिजे और वीडियो अच्छा लेगे तो like बटन में एक बर प्रेस कर दीजे Question No.1, Find the greatest number which divides 28 and 58 as to leave remainder 3 in each case तो दोस्तों यहां पर पूछा गया एक ऐसा number लेना है जिससे यह 28 को हम divide करेंगे, तो 3 remainder रहेगा 58 को divide करेंगे, तो 3 remainder रहेगा तो दोस्तों पहले यह दो नमर से हमको 3 subtract कर दना है तो पहले 28 से हम 3 को घटा देते, हो गया 25 और दोस्तों 58 से भी 2 को 3 घटा देते, तो हो गया 55 आप दोस्तों सबसे कुण बड़ा नमर से यह दोनों divide होगा तो हम जानते है, ACF उस सबसे बड़ा नमर है जिससे यह दोनों divide होगा तो यह दोनों का हमको ACF लेना है तो 25, 55, 2 times 50, 5, 25, 5, 25 तो दोस्तों, दोस्तों ACF वोगा 5 तो मेरा answer होगा 5D Question number 2, greatest number which is to be divided by 282 and 1245 leaves remainder 6 and 3 respectively दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है, जिस एक ऐसा number लेना है जिससे 282 को divide करेंगे, तो 6 remainder रहेगा 1245 को divide करेंगे, तो 3 remainder रहेगा लेकिन दोस्तों यह number सबसे बड़ा number लेना है जिससे यह divide हो जाए तो दोस्तों हम का करेंगे, यह दोनों से पहले 6 तो दोस्तों पहले हम 282 से 6 घटा देंगे 282 6 घटा देंगे, 276 और दोस्तों 1245 से 3 घटा देंगे 2412 आप दोस्तों यह दोनों नमर का LCM ले लेंगे 276 1242 दोस्तों 4 138 अब दोस्तों 276 को 138 से डिवाइड करेंगे 276 तो दोस्तों ACF हुआ 138 तो मेरा दोस्तों एंसर भी 138 होगा तो यह साही एंसर है Q3 An inspector of school want to distribute 140 balls and 84 bats equally among a certain number of boys, find the greatest number of boys receiving the things in this way तो दोस्तों क्लियर लिए हम पर 100 कर रहा है यह दो नमर का हमको ACF ले ले लेना है तो 84, 140, one time 84, 56, 84, one time 56 28, 56, two time 56 तो दोस्तों ACF आया 28 तो D मेरा साही एंसर है Q4, the length, breadth and height of a room are 150 cm, 750 cm and 425 cm respectively find the length of the longest tape which can be measured the three dimensions of the room exactly दोस्तों यह पर clearly बताया जा रहा है जह हमको यह तीनों नमर का ACF लेना है तो पहले हम दोनों तो पहले हम दोनों छोटा नमर का ACF ले ले लेते हैं 425, 750 – just one time 425, 5, 2, 3 425 25 100 325 3 times 300 25 100 4 times 100 तो दोस्तो ये दोनो नमबर का LCM आया 25 25 आप दोस्तो 25 और 1050 का हम ACF लेंगे 25 1050 4 150 250 तो दोस्तों मेरा ACF आया 25 तो दोस्तों मेरा एंसर होगा B 25 आसा करते हैं दोस्तों आप लोगो समझ माया थेंक्यो फर वाचिंग एव अप गूड दे